ओम स्यंति, हमारी सर्व स्रेश्टि स्थिती स्वराज्य धिकारी है, और सबसे पावर्फुल स्थिती मास्टर सर्व शक्तिवान की है, बाबा ने हमें जनम देते ही, हमारी जनम दिन की गिफ्ट हमें प्रदान की थी सर्व सक्तियां, ऐसी सुन्दर गिफ्ट संसार में तो औ और कोई दे भी नहीं सकता, किसी के पास भी नहीं है, हम इस सत्त को स्विकार कर लें, कि हमारे पास परमात्तम शक्तियां हैं, सर्व शक्तियां हैं, उसने हमारे सिर पर हात रख कर, अपनी सर्व शक्तियां हमें प्रदान कर दी हैं, सोचे जरा जब संक्राचारिये ने सन्यास लिया छोटी आयू थी वो अपने गुरू के पास पहुँचे गुरू ने उनके सिर पर हात रखकर अपनी आठो सिद्धियां उन्हें प्रदान कर दी और उन आठ सिद्धियों के वल पर संक्राचारिये जी संसार में बड़े काम करने में सफल हुए मात्र बत्ति साल की आयू तक कितनी बड़ी चीज है एक मनुस गुरू ने अपने सिस्ष के सिर पे हाथ रख कर सब सिध्या दे दी और वो बड़े-बड़े काम कर गए सोचो हमारे सिर पर किसने हाथ रखा है जो सर्व शक्तिवान है जो सबसे बड़ी ताकत है जिसके बाद कोई नहीं है उसने हमारे सिर पर हाथ रख कर कहा मेरी सारी शक्तियां आज से तुम्हारी हम इस नशे में आ जाएं हम इस इस मर्ती में आ जाएं कि स्वयम सर्व शक्तिवान ने अपनी समस्थ शक्तियां हमें प्रदान कर दी हैं वो हमारे पास हैं हमारे बुलावे पर वो हाजिर हो जाती हैं पर हमें याद रखना है शक्तियां किसके बुलावे पर हाजिर होंगे जो स्वमान की सीट पर सैट होंगे बिना सीट के कोई किसी का ओर्डर नहीं मानता आज को उतर गया तो कोई नहीं मानता हम भी मास्टर सर्व सक्तिवान के स्वमान की सीट पर सदाइस्थित रहें तो ये दो अभ्यास बहुत अच्छे हैं जो मास्टर सर्व सक्तिवान बनते हैं वही स्वराज अधिकारी भी बन जाते हैं और स्वराज अधीकारी तो सर्वर्चिस्थिती है जिसमें हम मन पर बुद्धी पर कर्मेंद्रियों पर अपने संस्कारों पर राज करने लगते हैं जिसमें हम इस देहरूपी प्रकर्ती के पूरी तरहे मालिक बन जाते हैं देहे से न्यारा होना हमारे लिए एक आनन्द का विशय बन जाता है सेकिंड का काम हो जाता है जो पास्विद ओनर होने वालों की पहली पहचान है तो हम सबी स्वराज जदिकारी बनेंगे और मास्टर सर्व शक्तिवान की सीट पर बैठकर अर्थात इस नसे में स्थित होकर मैं आत्मा ब्रकुटी सिंगासन पर विराज मान हूँ स्वराज अधिकारी हूँ मास्टर सार्व शक्तिवान हूँ सार्व शक्तियों की मालिक भी हूँ फील करें मैं मालिक हूँ ये मालिकपन की फीलिंग इसको बहुत गहराई से रियलाइज करने मालिक अधिकारी तो स्वयम के भी मालिक शक्तियों के भी मालिक मालो नेरने शक्ति नहीं है तो आवान कर सकते हैं बस संकल्प करें मेरे पास संपूर नेरने शक्ति है है मेरी बुद्धी परफेक्टली काम करो अपने नेरने शक्ति को इमर्ज रखो मेरे पास सेहन शक्ति की कमी है सहन सक्ति कावान करें हैं, सहन सक्ति, तुम तो मेरी शक्ति हो, सदा मेरे साथ रहो, और संकल्ब कर लें, मैं तो सहन सक्ति से भरबूर, सहन सिलता की देवी देवता हूं तो ये सभी चीजे काम करने लगेंगी, आज सारा दिन हम स्वयम को ये स्वमान देंगे, मैं मास्टर सर्व सक्तिवान हूं और स्वरा जदिकारी हूं, मन का मालिक हूं, विशेश रूप से मालिक हूं है मेरे मन, तुम्हें वही करना है, जो मैं चाहूं, मैं तुम्हारा मालि ये गुड फेलिंग बढ़ाते चलें, तो सारा दिन ये दोस्वमान अभ्यास करेंगे, मैं मास्टर सर्व सक्तिवान, स्वराज जदिकारी और स्वयम को भ्रकुटी सिंगहासन पर बैठा हुआ देखेंगे, मास्टर यान सूरिये शक्तियों के मालिक, जिससे चारोर रंग व बहुत तेजस्त्री और मुझसे चारोर शक्तियों की रंग विरंगी केड़ने फैल रही हैं, इस गुड फेलिंग में सारा दिन रहेंगे, बार बार इसका अभ्यास करेंगे, और स्वयम को शक्तियों से संपन और अपने मालिक बनाएंगे, ओम स्यानिक्टी